नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका Next9news में। लगातार हम पाकिस्तान की सियासत के बारे में भी आपको जानकारी दे रहे हैं। जी हाँ, जहाँ पीएम बदल गया था वहाँ से एक और बड़ी खबर सामने आई है इमरान खान को लेकर। बता दें कि पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान के खिलाफ पाकिस्तान के फैसलाबाद में केस दर्ज किया गया है। इमरान खान के खिलाफ ईशा निंदा कानून के तहत एफआईआर दर्ज हुई है। उन पर मस्जिद ए नबवी के घटना में शामिल होने के आरोप लगाए गए हैं। दरअसल मस्जिद ए नबवी के कुछ पाकिस्तानी तीर्थयात्रियों ने प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ और केंद्रीय मंत्रियों के खिलाफ चोर चोर के नारे लगाए थे। पाकिस्तान दंड संहिता की धारा दो सौ पचानवे, दो सौ पचानवे ए, दो सौ छियानवे और एक सौ नौ के तहत केस दर्ज किया गया है। इसमें ईर्ष्या निंदा कानून भी कहा जाता है। ये धाराएं किसी धर्म का अपमान करने के इरादे से पूजा स्थल को नुकसान पहुंचाने, धार्मिक भावनाओं को आहत करने के लिए जानबूझकर और दुर्भावनापूर्ण इरादे से धार्मिक सभा को परेशान करने और उकसाने से संबंधित है। फैसलाबाद के एक आम नागरिक मोहम्मद नईस की शिकायत पर दर्ज प्राथमिकी में पीटीआई के प्रमुख नेता और सहयोगियों फवाद चौधरी, शहबाज गिल, कासिम सूरी, साहिबजादा जहांगीर, अनिल मुसरत और शेख रशीद अहमद के नाम हैं। प्राथमिकी ने शेख राशिद के भतीजे शेख राशिद शफीक का भी नाम है। शिकायतकर्ता के अनुसार मस्जिद नबवी की घटना को एक नियोजित और सोची समझी योजना और साजिश के तहत अंजाम दिया गया था। उन्होंने कहा है कि उनके दावों का समर्थन इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर साझा किए जा रहे वीडियो के साथ साथ पीटीआई के कुछ नेताओं द्वारा किए गए भाषण में होता है। उन्होंने आरोप लगाया कि इमरान खान, फवाद चौधरी, शेख राशिद, शहबाज गिल और कासिम सूरी एक साजिश का हिस्सा थे, जिसके तहत पीटीआई के अन्य नेताओं ने पवित्र मस्जिद में हंगामा करने के लिए सऊदी अरब में प्रतिनिधित्व मंडल का नेतृत्व किया, जिसके बाद में सोशल मीडिया पर पोस्ट भी किया गया। अब मामला क्या है वो भी आपको बता देते हैं कि पाकिस्तान के नवनियुक्त प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ सऊदी अरब की यात्रा पर है। यह पवित्र शहर मदीना के मस्जिद नबवी अपने प्रतिनिधि मंडल के साथ गए थे। तभी पाकिस्तानी प्रदर्शनकारियों ने चोर चोर के नारे लगाने शुरू कर दिए। मदीना के मस्जिद में नमाज अदा करते समय प्रतिनिधि मंडल को विरोध और नारेबाजी का सामना करना पड़ा। अब बहुत भारी पड़ चुका है यहाँ पर इमरान खान पे भी। अब देखना है कि किसके हाथ में उनकी जान है, कौन कितना बड़ा फैसला लेता है, ये देखने लायक होगा। और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए Next9news।